चलिए जी बताइए, तो जिनके जो डाउट्स हैं। हम्म। हाँ जी वृत्तिका बताइए, इसमें क्या है कि consider the normal population with unknown mu and variance. तो ये आपके पास है कि x का जो डिस्ट्रीब्यूशन है normal with mu comma nine, and आपको टेस्ट करना है mu is equal to zero against H one mu not equal to zero, ठीक है। सैंपल साइज हंड्रेड है, तो यहाँ पे एन जो है वो हंड्रेड है, ठीक है ना। तो यहाँ एन की वैल्यू हंड्रेड है। क्या पूछ रहा है ये? तो, अ, based on sample test of the form, ये भी दे रखा है। So reject H naught if, क्या दे रखा है, X bar more than K, यही है। तो यहाँ पे क्या आता है, के की वैल्यू, अगर साइज अल्फा ले लेंगे तो क्या आएगा,
सर के की वैल्यू 0.588 आ रही है।
एक मिनट। तो यहाँ से हम लोग अगर बात करेंगे X bar more than K, K यहाँ पे है, इधर माइनस के है, सो ये आपका रिजेक्शन रीजन है, ठीक है। So this is your rejection region. तो हम लोगों ने पढ़ा था कि इस केस में जो होता है तो क्रिटिकल रीजन, अ, जनरली जो आता है वो X bar minus mu naught upon sigma by root N. तो यहाँ सिग्मा तो थ्री है और रूट एन टेन है, सो ये होगा थ्री बाई टेन, ठीक, more than Z alpha by two, है ना, क्योंकि इसके आगे अल्फा बाई टू, पीछे alpha by two, total alpha हो जाएगा। अल्फा कितना दे रखा है, कितना परसेंट है, ninety five percent level of significance. So alpha की वैल्यू लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस मतलब अल्फा है ना, कॉन्फिडेंस कोएफिशिएंट वन माइनस अल्फा, तो ये चीज़ है।
यस
तो अल्फा यहाँ था, अल्फा बाई टू कितना हो जाएगा, two point five percent alpha by two, तो मतलब ये हो गया तो Z zero point zero two five ये आ जाएगा। अच्छा, और इसकी वैल्यू कितनी है, दे रखा है, नहीं नहीं जीरो पॉइंट वो नहीं है, वो तो three point one, three by ten multiply होके है, हाँ वन पॉइंट नाइन सिक्स ना, ये वन पॉइंट नाइन सिक्स आपको मिल जाएगा।
0.588। अच्छा 1.96, 1.96
हम्म, तो यहाँ से जब आप सॉल्व करते हैं तो ये मिल जाता है। तो यहाँ से इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे थ्री बाई टेन उधर चला जाएगा, three by ten into one point nine six, तो ये आपका आ जाता है mod X bar more than zero point five four four five five eight eight.
88।
तो इसका मतलब ये नंबर है जीरो पॉइंट फाइव एट एट, यही है। सो नाउ यहाँ से ये आ जाएगा।
सर इसमें ना डाउट यहाँ आ रहा है कि मैंने ऑप्शन बी को चेक किया तो एक्स बार की वैल्यू 1.372 आ रही है, तो वो तो रेंज के अंदर ही है ना, जो रिक्वायर्ड रेंज है कि x bar more than 0.588, तो उसी रेंज में आ रही है, पर आंसर सी है।
नहीं नहीं, यहाँ पूछा गया है which of the following is a possible 95% confidence interval for mu. 95% confidence interval for mu. So कौन सा जो है 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल है म्यू के लिए? तो यहाँ से क्या बनेगा? तो कॉन्फिडेंस इंटरवल का फॉर्मूला आप लोग क्या जानते हैं? X bar minus sigma by root N Z alpha by two से x bar plus sigma by root N Z alpha by two.
X bar minus sigma by Z N alpha by two.
वैसे तो ये फॉर्मूला होता है। ओके, तो क्या आएगा यहाँ पुट कीजिए। सो एक्स बार माइनस, अब ये तो अभी निकाला आपने, यही था ना, थ्री बाई टेन उधर गया, थ्री बाई टेन ही सिग्मा बाई रूट एन है। सो ये जब उधर गया था तो यही था ना 0.588, ठीक है ना, ये 1.96 और ये थ्री बाई टेन, तो ये आएगा five eight eight.
Yes sir.
X bar minus zero point five eight eight comma x bar plus zero point five eight eight, ये आपका कॉन्फिडेंस इंटरवल है, 95% कॉन्फिडेंस इंटरवल, ठीक है। सो नाउ <clears throat> क्या करना आपको, क्वेश्चन ये है कि विच ऑफ द विच, कौन सा पॉसिबल है। तो बताइए, अगर ये पहला ऑप्शन के इक्वल रख रहे हैं, इस चीज को मैं ऑप्शन ए के इक्वल करूं तो एक्स बार क्या मिलती है?
0.1
एक्स बार आती है 0.1, और बी ऑप्शन के इक्वल रखूं इसको तो
तो 1.372।
1.372, एंड ऑप्शन सी
सर यहाँ तक चेक ही नहीं किया, यही वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है बी वाली,
किसको सेटिस्फाई कर रही है?
X bar more than 0.588।
हाँ तो ठीक है, यही सही होगा, तो कहाँ दिक्कत है?
आंसर की मैं सी है।
तो बताओ, थर्ड पहले सॉल्व करो, थर्ड को भी पुट करो। X bar minus zero point five eight eight is equal to आ जाएगा, अ, एक जीरो पॉइंट फोर टू टू, तो zero point five eight eight plus four two two कितना हो जाएगा?
चेक करो इसको, सॉल्व करो, बताओ तो सिमेट्रिक आएगा। चेक करो पहले दोनों को इक्वेट करो, वहां भी इक्वेट करो, अभी करके देखो क्या आता है। सो, ये एक्स बार की वैल्यू 1.372 है, और 1.372 कहाँ लाई करेगी, तो ये हमारा रीजन था 0.588 से ज़्यादा और माइनस 0.588 से कम। So we try to reject H naught, है ना। So X bar belongs to the rejection region. So rejection region में है ये, आपको पुट करके देखना पड़ेगा, ठीक है ना। अगर ऐसा है
सर सी का 2.01।
2.01, नहीं नहीं आप कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहे हैं इसका मतलब, तो ठीक से कैलकुलेशन कीजिए। आप कैसे इक्वल, कैसे इक्वल पुट कर रहे हैं कि zero point two, uh, two, two point one कैसे पहुंच जाएगा?
अच्छा सर दोबारा ट्राई करती हूँ।
ये है एक्स, अगर मैं पुट करूंगा x bar minus zero point five eight eight को सी ऑप्शन के लिए 0.422 के, तो एक्स बार की वैल्यू 2 पॉइंट में कैसे पहुंच गई,
सॉरी वन पॉइंट वन पॉइंट जीरो वन।
है ना।
हम्म।
सो 1.01, और ऐसे ही बी में ठीक से चेक कीजिए, यहाँ नेगेटिव आएगा, आपको पॉजिटिव कैसे आ गया? अ, अच्छा एक मिनट, 1.96 उधर जाएगा क्या? नहीं ना, नेगेटिव आएगा आंसर। बी ऑप्शन जो आप कह रहे हैं, बी ऑप्शन में मुझे क्या करना होगा, X bar minus zero point five eight eight को आप इक्वल पुट करेंगे बी के लिए माइनस वन पॉइंट नाइन सिक्स, यहाँ से एक्स बार क्या आएगा?
नहीं सर, मॉड लेने के बाद, मॉड लेने के बाद तो पॉजिटिव ही आ रही है ना।
नहीं नहीं, मॉड क्यों लेना है, ये ऑप्शन है मेरा, दिस इज द ऑप्शन, ये, ये ऑप्शंस हैं, दीज आर द ऑप्शंस, तो मॉड क्यों लेंगे?
अच्छा। अच्छा तो रिजेक्शन रीजन तो है ना कि mod x bar greater than 0.588, तो एक्स बार की वैल्यू मॉड लगाने के बाद।
अरे तो आप एक्स बार ही गलत निकाल रहे हैं, मॉड तो हम बाद में लेंगे। आप एक्स बार ही गलत निकाल रहे हैं तो क्या मॉड लेंगे हम? पहले एक्स बार निकलेगा, पहले मॉड लेंगे। अब एक्स बार की वैल्यू गलत निकाल रहे हो। मैं ये कह रहा हूं this is the first option, so you put this number is equal to minus zero point four eight eight, you put this is equal to zero point six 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 eight eight जो भी इधर रखा है उसको पुट करो, एक्स बार बताओ कॉमन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, उससे निकालो आप। This is the B option, अगर सही होगा तो यहां से एक्स, उसके बाद जब एक्स बार नहीं निकलेगी तब तो हम चेक करेंगे उसमें है कि नहीं है। आपने एक्स बार ही गलत निकाला है।
सर ये माइनस वन पॉइंट थ्री आएगा, माइनस वन पॉइंट थ्री।
सो यहां से 1.96, सो एक्स बार की वैल्यू आएगी माइनस वन पॉइंट थ्री, ये Minus one point nine six plus zero point five है ना, ये है। और ऐसे ही बी में आपने पाँच चार नौ है ना, सो वन पॉइंट ज़ीरो वन, ये कैलकुलेशन सही किया ना, वन पॉइंट नाइन सिक्स और थ्री बाई टेन, तो छः बटे दस, हाँ ठीक है ना, six by ten around two है ना, two three two six, six upon ten, हाँ जीरो पॉइंट सिक्स के आसपास आएगा, ठीक है ये तो। और उसको पुट किया, सो ए में तो आपका आया जीरो पॉइंट वन, तो वो तो बीच में आगे आउट हो जाएगा। तो X bar should be in the rejection region, rejection region में होनी चाहिए। दूसरे से आपने कहा कि बी वाले से आप ये कह रहे हो कि आ रहा है माइनस वन पॉइंट थ्री, ये कह रहे हो ना बी में, और सी में आप कह रहे हो वन पॉइंट ज़ीरो वन आ रहा है, और डी में जो है X bar more than K है ना, यही है।
Yes sir.
अच्छा ठीक है, डी में तो कुछ और ही आ जाएगा। डी में अगर आप सॉल्व, डी तो ऐसे, ए और डी में डाउट नहीं आपको, बी और सी में डाउट है ना। ए तो आउट हो गया और डी में भी ऐसे ही आउट हो जाएगा।
Yes sir.
डी आप zero point five eight eight five eight eight, तो वो फोर टू टू, मतलब वो इक्वल नहीं आएगा, सिमेट्रिक नहीं आएगा दोनों से, वो तो आउट हो जाएगा। तो दोनों साइड पुट करके देखो, आपने एक साइड ही पुट किया होगा एक्चुअली, दिक्कत ये है आपने दोनों एंड पुट किया है।
Sir minus का ही तो फ़र्क आएगा क्योंकि सेम ही ऑप्शंस।
हम्म नहीं नहीं, ऐसे कैसे सेम ही ऑप्शन है, अब तुक्का लगा रहे हो। Put this is equal to minus this and put this is equal to one point nine six, same x bar की वैल्यू आएगी। गेस करोगे गलतियां होंगी, गेस करने में चांसेस हैं कि गलतियां ही होगा। यू पुट 1.96, क्या एक्स बार की वही वैल्यू आएगी जो ये आई है? बताओ सॉल्व करके। What is x bar from this equation? Do you think कि एक्स बार वही आएगा जो यहां से आया था इस इक्वेशन से, और इस इक्वेशन सेम सॉल्यूशन आएंगे?
एक सेकंड सर।
कैसे आएगा? ये पॉजिटिव आएगा, वो नेगेटिव आया, सेम कैसे आ जाएगा? चेक करो जरा, ये प्लस में आएगा ना तो पॉजिटिव आएगा। 1.96 माइनस, ये तो ऑब्वियस दिख रहा है मुझे, 1.96 माइनस 0.588, ये पॉजिटिव है, तो नो वे माइनस जीरो वन पॉइंट थ्री तो आ ही नहीं सकता, तो इसलिए रिजेक्ट हो गया बी ऑप्शन। ठीक है जी, क्योंकि आपका ये नेगेटिव आया है, दिस इज अ पॉजिटिव, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, इक्वल कैसे? एक्स बार तो कॉमन होने चाहिए ना, तो कॉन्ट्रडिक्शन आ गया। क्लियर हुआ कि नहीं? ठीक है, अरे कैलकुलेटर यूज़ करो, इतना दिमाग को इतना यूज़ करने क्या जरूरत। One point nine six minus zero point five eight eight, ये वन पॉइंट थ्री के आसपास
तो सर 1.372 आ रहा है।
प्लस में आ गया ना,
यस सर।
तो ये तो प्लस में आ गया, नेगेटिव आ गया, दोनों कैसे कॉमन एक्स बार क्या कंसिडर करोगे, तो कॉन्ट्रडिक्शन नहीं आ गया। ये कह रहा है कि माइनस वन पॉइंट थ्री, ये कह रहा है ये, तो, तो खुद ही कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है, तो ऑप्शन कैसे सही हो सकता है अभी, ठीक है, तो आउट हो गया।
ओके सर।
हम्म, इसलिए दोनों साइड सॉल्व करो, जल्दीबाजी करोगे गलतियां होंगी, गेस करोगे गलतियां होंगी।